Hello friends, UPSC IAS prelims examination 2020 को लेकर एक बड़ी अपडेट आपको देखने को मिल रही है, जिसके अंदर आपका क्वेश्चन यही होगा कि सर क्या हमारी एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया गया है, आखिर सुप्रीम कोर्ट का इसके अंदर क्या डिसीजन रहा है ias prelims exam के अंदर, जिसके अंदर पिछले वीडियो के अंदर हम लोगों ने डिस्कस किया था कि आपका जो इसका पोस्टपोन होने का जो डेट है वो 28 September को सुप्रीम कोर्ट के अंदर इसका डिसीजन लिया जाएगा। तो फ्रेंड्स, सुप्रीम कोर्ट के अंदर है वो आज इसके ऊपर सुनवाई हुई है यूपीएससी आईएएस prelims examination 2020 के को पोस्टपोन करने के लिए। तो फ्रेंड, जैसा कि आपने देखा होगा कि एग्ज़ाम को फ़िलहाल ना तो पोस्टपोन्ड किया गया है और ना ही इसके ऊपर कोई फाइनल डिसीजन है वो लिया गया है। इसका जो फाइनल डिसीजन है वह है 30 September 2020 को लिया जाएगा। यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अभी अपना जो फैसला है इसको स्थगित किया है। अपना जो फाइनल फैसला है वो बुधवार यानी कि 30 September 2020 को आएगा कि आपकी एग्ज़ाम को पोस्टपोन किया जाए या फिर नहीं। तो सुप्रीम कोर्ट के अंदर जवाब के अंदर उन्होंने मांगा है कि क्या एग्ज़ाम को पोस्टपोन्ड है वो नहीं किया जा सकता और इस एग्ज़ाम को पोस्टपोन क्यों नहीं किया जा सकता। तो देखिए फ्रेंड्स, वेट कीजिएगा बुधवार तक का आपका यानी कि 30 September यानी दो दिन का वेट और कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, ये था सुप्रीम कोर्ट का फैसला कि 30 September तक इसको स्थगित किया जाता है, यानी कि अभी फ़िलहाल कोई फाइनल डिसीजन इसके ऊपर नहीं लिया गया है। जो फाइनल डिसीजन है वह 30 September 2020 को ही लिया जाएगा।
बोले नहीं।
तो फ्रेंड्स, तब तक के लिए आप हमारे साथ जुड़े रहिए, बने रहिएगा। और साथ ही में अगर आप इस चैनल पर नया हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और साथ ही इसे शेयर भी कीजिएगा। Thank you for watching.